अस्सलाम वालेकुम। Let's start our class number eight. तो आज हम ये डिस्कस करेंगे इनवॉइसेस वाले सेक्शन में ही रहते हुए कोटेशन वाला एक पॉइंट रह गया था, कोटेशंस कैसे क्रिएट कर सकते हैं उसकी सेटिंग्स देखेंगे, कोटेशंस को ड्राफ्ट से लेके इनवॉइस तक कैसे लेके जाना है, कन्वर्ट कैसे करना है इनवॉइस में, उसको देखेंगे। And finally most important part के रिपोर्ट्स के जो इनवॉइसेस हैं हमारे, you know receivable की एजिंग रिपोर्ट्स हो गई, उनको हम देखेंगे। जब मंथ क्लोजिंग होती है तो फिर कुछ ड्राफ्ट में पड़ी होती हैं रिपोर्ट्स, इनवॉइसेस, उनको हमने हम किस तरह से डील करेंगे। तो आज हमारा ये एजेंडा होगा कि हम रिपोर्ट्स को भी देख लें और इनवॉइसेस वाला ये जो पार्ट है ना, इसको हम कंप्लीशन की तरफ लेके जाएं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये बिज़नेस वाले सेक्शन में आते हैं और यहाँ पे इनवॉइसेस के बाद आपको यहाँ पे कोटेशंस नज़र आ रही हैं, बट यहाँ पे जाने से पहले हम कोटेशंस की सेटिंग को ज़रा जाके देख लेते हैं। सेटिंग में हम किस तरह से जाते हैं, ये यहाँ पे क्लिक करेंगे जहाँ पे डेमो कंपनी पे हम काम कर रहे हैं और फाइल्स के बाद यहाँ पे सेटिंग का एक ऑप्शन है, क्लिक करते हैं यहाँ पे और ये जो भी विंडो हमारे पास ओपन होगी तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन आ रहा होगा, ये इनवॉइस सेटिंग्स। जो हमारे पास अभी क्या कहते हैं कोटेशंस है ना, वो भी इनवॉइसेस की इनवॉइसेस की सेटिंग्स में से ही हम उसकी सेटिंग्स को देख रहे होंगे। ये एक्चुअली हमने देख लिया हुआ था तो इसके ऊपर हम बिल्कुल बात नहीं करने वाले। ऑप्शंस में जाते हैं, इसको एडिट पे क्लिक करते हैं और हम रहते हैं कोटेशंस वाले पार्ट पे। ये आप देख सकते हैं, ये ड्राफ्ट कोटेशन टाइटल और कोट टाइटल, ड्राफ्ट कोट और कोट, ये क्लियर हो गया, ठीक है। और यहाँ पे हम अगर नीचे आए तो यहाँ पे टर्म्स कोट लिखा हुआ है। अगर कोटेशंस की कोई टर्म्स हैं, फॉर एग्जांपल हम ये कहते हैं पर this this quotation quotation is valid for like 15 days। हम ये अपनी एक आ, कहते हैं कि जो हम कोटेशन आपको देने वाले हैं ना अपने क्लाइंट को, किसी को भी कस्टमर को, कि वो फिफ्टीन डेज़ या जो भी हमारी कंपनी की पॉलिसी है वो वहाँ तक वैलिड रहेगी। तो हम इसको सेव कर देते हैं, क्योंकि जब हम कोटेशन वाले पार्ट में जाएंगे तो बार बार हमें वहाँ पे मेंशन ना करना पड़े। स्टार्ट में ही अब हम अपनी एक पॉलिसी बना लेते हैं कि कोटेशन की जो ड्यूरेशन होगा वो फिफ्टीन डेज़ होगा। क्लियर हो गया ये पॉइंट। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेटिंग में भी चले जाते हैं, इनको भी हमने देख लिया हुआ था। ये देखें जी, कोटेशन का प्रीफिक्स क्यू यू है, अभी तक कोई कोटेशन अवेलेबल नहीं, तो इसलिए ट्रिपल ज़ीरो वन से ये स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे जो हमारी ड्यू डेट है, हम यहाँ पे एक्सपायरी डेट है, for example quotation expiry date, जिस तरह हमने पिछले वहाँ पे टर्म कोटेशन में फिफ्टीन डेज़ लिखा, हम यहाँ पे भी फिफ्टीन डेज़ कर देते हैं। Of the following month no. जब भी कोटेशन कर रहे होते हैं ना, तो वहाँ पे आप कोटेशन डेट को देखते हैं कि फॉर एग्जांपल आज आपने कोटेशन की, आज फॉर एग्जांपल ट्वेंटी नाइन्थ है, तो आज के बाद फिफ्टीन डेज़ तक ये जो कोटेशन है वैलिड रहेगी।
क्लियर हो गया पॉइंट। इसको यहाँ पे मैं सेव कर देता हूँ। जल्दी जल्दी से हम चलते हैं क्योंकि ये वाला काम आपके लिए अभी काफ़ी इजी हो गया होगा क्योंकि इनवॉइसेस को हमने बड़ा डिटेल में देख लिया हुआ है। अभी हम अपने सेगमेंट में जाने लगे हैं जी, फाइनली बिजनेस में चलते हैं और यहाँ पे कोटेशंस में चलते हैं। जो सेटिंग करना थी वो हमने कर ली। कोटेशंस पे क्लिक करते हैं और ये इस तरह का आपके पास कुछ ये अभी विंडो ओपन होती है तो व्यू आ रहा होगा जिसमें पहले सब कोटेशंस, ऑल कोटेशंस आ रही होंगी, ड्राफ्ट कोई हैं तो वो सेंट अगर हो गई हैं तो वो, अगर हमारे जो कस्टमर है, ठीक है, हमने ईमेल कर दी, हमारे कस्टमर ने लेट से अगर तो वो डिक्लाइन कर दी तो वो डिक्लाइन में आ रहा होगा, अगर एक्सेप्ट कर दी तो एक्सेप्ट में आ रहा होगा, ठीक है। और फिर इनवॉइस्ड में कोटेशन स्टार्ट हुई और फिर इन मराहिल से गुजरती हुई वो इनवॉइस बन गई। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो रहा है, अंडरस्टैंडिंग क्लियर है। तो यहाँ पे अभी हमारे पास कोई कोटेशन अवेलेबल नहीं है तो हम न्यू कोटेशन को ऐड करेंगे। ये ऐड, यहाँ पे ये बटन है, यहाँ पे न्यू कोटेशन पे क्लिक करें और हमारे पास ये कुछ इस तरह से विंडो ओपन होगी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मैं इसको Zoom आउट करता हूँ ताकि इसका जो व्यू है वो अप्रोप्रिएट आ जाए। और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ज़रा अगर मोबाइल से देख रहे हैं तो स्क्रीन को ज़रा फुल कर लें ताकि आपको ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो रही हो। सबसे पहले आप इस ओवरव्यू को देखें। यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने क्लाइंट को ऐड करेंगे कि जिसको हम कोटेशन देने वाले हैं। इशुएंस डेट आ गई, आगे ये एक्सपायरी डेट आ रही है। फॉर एग्जांपल आज ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त है तो इसकी जो एक्सपायरी बनती है वो फिफ्टीन डेज़ बाद, क्योंकि हमने पीछे सेटिंग कर रखी थी तो थर्टीन सितंबर बन रही है। कोटेशन नंबर आ रहा है हमारे पास, यहाँ पे हम रेफरेंस दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोई भी यहाँ पे अगर टर्म लिखना चाहें तो वहाँ पे आप रेफरेंस एज अ रेफरेंस यहाँ पे लिख सकते हैं। कोई हमारा प्रोजेक्ट है तो इसको असाइन कर सकते हैं। टैक्स एक्सक्लूसिव, यहाँ पे आइटम ऐड करेंगे, डिस्क्रिप्शन, क्वांटिटी, प्राइस, डिस्काउंट कोई है या नहीं है, किस अकाउंट को हम यहाँ पे लिंक कर रहे हैं उसके साथ, और यहाँ पे हमारे पास अमाउंट आ जाएगी। और ये टर्म कोटेशन ये आ रही है जो हमने सेटिंग में लिखी थी, क्या भाई this quotation is valid for fifteen days. और यहाँ पे हम जब नीचे आएंगे तो हमारे पास आगे ये डिफरेंट ऑप्शंस होंगे। यहाँ पे ये देखें, नीचे नहीं है ऊपर है। एक्चुअली होता क्या है कि ये जो, जो क्लाउड सॉफ्टवेयर्स होते हैं ना, इनमें थोड़ी बहुत चेंजेस होती रहती हैं। मे बी अगर आप फ्यूचर में देख रहे हो तो ये वाले जो आपको बैठे बटन है ये आपको यहाँ नीचे बिल्कुल एंड पे नज़र आ रहे हो, तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी हम क्या करने लगे हैं कि एक कोटेशन को ऐड करते हैं। सबसे पहले किसी भी हम आ, कस्टमर को ऐड करते हैं। फॉर एग्जांपल एबीसी फर्नीचर को हम ऐड कर लेते हैं, इसको हम कोटेशन देने वाले हैं। यहाँ पे हम देते हैं जी कोटेशन क्या, कोटेशन फॉर सर्विसेज, ठीक है, ऐसे मैंने एज अ रेफरेंस लिख दिया यहाँ पे। और यहाँ पे अभी हम आइटम लिखते हैं, कौन सी आइटम्स होगी हमारे पास, क्योंकि हमने सर्विस का लिखा तो देखते हैं कि यहाँ पे कुछ सर्विस हमारे पास ऑप्शन आ रहा है। और यही लिख लेते हैं कि जी desktop network support via email and phone, हम उनको जो है ना डेस्कटॉप सर्विसेज देंगे। ये इसका जो अकाउंट टाइटल है, अकाउंट कोड हिट हो रहा है वो 200 हो रहा है कि हमारा ये मेन बिजनेस की एक्टिविटी बनती है। और यहाँ पे वैट कितना लग रहा है, 20%, ठीक है, 20% यहाँ पे वैट लग रहा है, यहाँ पे वैट लगा और ये 649 की कोटेशन बन जाती है। यहाँ पे अगर हम कोई फ़ाइल अटैच करना चाहते हैं तो वो भी हमारे पास ऑप्शन होते हैं, इनको हम देख चुके हैं। जल्दी जल्दी से एक्चुअली मैं ये कर रहा हूँ क्योंकि आपके लिए ये इतना ज़्यादा अभी डिफ़िकल्ट नहीं है ये वाला पोर्शन। यहाँ पे अभी हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस आ रहे हैं तो इनको देख सकते हैं। या तो हम यहाँ से डायरेक्टली सेंड कर दें, ठीक है, ये हम देखते हैं कि सेंड कर दें या मार्क एज सेंड कर दें। ये हमारे पास दो ऑप्शन आ रहे हैं। और बाकी हमारे पास ऑप्शन क्या आ रहे हैं, सेव एंड क्लोज़ कर दें, save and save and add another कर दें। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि सेव एंड क्लोज़ करता हूँ। यहाँ पे हमने सेव एंड क्लोज़ कर दिया, ठीक है। अभी यहाँ पे जब हम ऑल में देखेंगे ना कोटेशन वाले सेगमेंट में, तो ये देखें, पहले इसको समझें, ये अभी ड्राफ्ट में आ रहा है, सेंड नहीं की हमने। कोटेशन नंबर, ये उसका रेफरेंस नंबर आ रहा है, ये हमारा कस्टमर आ रहा है, इशुएंस डेट, एक्सपायरी डेट, और यहाँ पे इसका स्टेटस क्या आ रहा है जी, ड्राफ्ट। अभी हम क्या करेंगे, इस ड्राफ्ट को सेंड करेंगे, समझिएगा इस पॉइंट को, ठीक है। हम क्या करने वाले हैं, इस पर क्लिक करते हैं। या एक और बात है कि हम एक और ऑप्शन देखते हैं कि क्या होता है कि बाज़ औक़ात हमें यहीं पे भी ऑप्शन मिल जाता है। मैं दोबारा बैक आया हूँ और यहाँ पे हमारे पास कोई इस तरह का ऑप्शन है, फॉर एग्जांपल नहीं, यहाँ पे इस तरह का हमारे पास ऑप्शन नहीं है, तो ऑब्वियसली हमें यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। जो भी कोटेशन हमारी ड्राफ्ट में अवेलेबल है, यहाँ पे अगर हमारे पास कोई शॉर्ट की होती ना, मे बी फ्यूचर में यहाँ पे वो ये ऑप्शन ऐड कर दें कि भाई यहीं पे आप क्लिक करते हुए फॉर एग्जांपल इस तरह का थ्री बटन यहाँ पे आप ऐड कर दें या इसका स्टेटस पे ऐड कर दें और यहाँ पे आप ड्राफ्ट से ही सेंड कर दें। ये ऑप्शन आपको मे बी फ्यूचर में देखने को मिल जाए। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है, और यहाँ से दोबारा हमारे पास उस तरह की विंडो ओपन हो जाएगी जिस तरह से हमने ड्राफ्ट कोटेशन बनाई थी, ठीक है। अभी हम क्या करने वाले हैं जी, यहाँ पे देख लेते हैं कि ऑप्शन हमारे पास क्या आ रहा है जी, save and close, save and another, इसको तो हम पहले कर लिया हमने। अभी हम यहाँ पे क्या करते हैं, सेंड मार्क एज सेंड। तो मैं क्या करता हूँ कि इसको हम सेंड करते हैं, ठीक है। जब सेंड के ऑप्शन पे क्लिक किया तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि भाई किसको सेंड करने जा रहे हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि इसको मैं रिमूव करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे अपनी ही ईमेल लिख देता हूँ और मैं दिखाऊंगा किस तरह से स्टेटस चेंज होता है।
at the rate Gmail dot com ठीक है? ये हमारे पास मैसेज की इस तरह से डिटेल आ रही और यहाँ पे भी ऑप्शन एक बनता है कि send me a copy as well ठीक है? तो मुझे ईमेल भी आ जाएगी और इसकी एक कॉपी मुझे भी आ जाएगी। इसका टेम्पलेट ये पूछ रहा है कि ये बेसिक है। अगर इसकी बॉडी की बात करें तो सबसे ये पहले बता रहा है कि भाई thank you for your inquiry. Actually quotation तभी होती है कि हम हमें कस्टमर ने कॉल की और कहा कि सर ये सर्विसेज हम लेना चाह रहे हैं या ये प्रोडक्ट्स लेना चाह रहे हैं, तो कोई कोटेशन वगैरह तो आप हमें दे देना। तो सबसे पहले हम कोटेशन देंगे, फिर वो एक्सेप्ट करेगा या डिक्लाइन करेगा, तो फिर इस तरह से हमारा बिजनेस चल रहा होगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सेंड कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही हमने सेंड पे क्लिक कर दिया और या तो हमारे पास क्या है, यहाँ पे ये ऑप्शन है कि हम इसको क्या करें, मार्क एज एक्सेप्टेड कर दें, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मार्क एज एक्सेप्टेड नहीं करता, हम दोबारा जाएंगे फॉर एग्जांपल बिजनेस में और यहाँ पे मैं कोटेशन वाली अगली विंडो में ओपन कर लेता हूँ स्टेटस देखने के लिए कि यहाँ पे स्टेटस क्या चेंज हुआ है या नहीं हुआ। पहले तो ये ड्राफ्ट में था ना, ये देखें अभी ड्राफ्ट से निकल के ये सेंट में आ गया। ज़रा ये प्रोसेस समझें आप, ठीक है। यहाँ पे अभी मैं अपनी ईमेल यहाँ पे लॉगिन करने वाला हूँ, ठीक है। ये ईमेल लॉगिन की और यहाँ पे मुझे भी ईमेल आ गई होगी अगर मैंने वो सही एंटर किया है तो। हाँ ठीक है, ये मुझे आ गई जी, ठीक है। ये देख लें, अटैचमेंट भी आ गई है मुझे और इस तरह से ये मुझे ईमेल आ गई। अच्छा, ये हो सकता है कि आपको कॉपी आई हो ना, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ के स्पैम वाले फोल्डर में भी जाके देख लेते हैं। मे बी यहाँ पे जो मेन वाली हमारी है, नहीं यहाँ पे नहीं आई, वो उधर ही आई हुई अपडेट्स वाले फोल्डर में। हम क्या करते हैं जी, दोबारा अपडेट्स वाले फोल्डर में जाते हैं, वो किधर गया, ऑल में पे, मेल पे क्लिक कर लें और ये हमारे पास ये कोटेशन है, इसको अभी हम ये वाली, इसको हम क्या करते हैं जी, ये हमारे पास अभी कोटेशन का लिंक आ रहा है। अभी जो भी क्लाइंट होगा ना उसके पास भी इस तरह से ईमेल आई होगी और उसने क्या किया होगा, इस लिंक पे क्लिक किया होगा। जैसे ही वो लिंक पे क्लिक करेगा तो उसके पास एक विंडो ओपन होगी। अभी देखते हैं, अभी मिसाल लगाएं कि मैं जो हूँ ना क्लाइंट हूँ, मुझे ये ईमेल आई है। अभी मेरे पास ये कोटेशन आ गई कि भाई ये आपकी कंपनी है, आपकी तरफ से मुझे ये कोटेशन आ गई है, ये आप सर्विस प्रोवाइड करेंगे और उसकी ये अमाउंट बनती है, ये टर्म लिखी हुई है, क्या भला कि कोटेशन पंद्रह डेज़ के लिए वैलिड है, ओके ऑल राइट। तो यहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, या मैं एक्सेप्ट कर लूँ या मैं डिक्लाइन कर लूँ। तो यहाँ मैं क्या करता हूँ, इस कोटेशन को एक्सेप्ट कर लेता हूँ। ये कोटेशन एक्सेप्ट की मैंने, कोट एक्सेप्टेड। अभी दोबारा से हम अपनी मेन वाली आते हैं फाइल में जो हमने मेन ओपन की हुई थी, और हम दोबारा से कोटेशन पे क्लिक करते हैं।
ठीक है, ये रिफ़्रेश हो गया। अभी देखिए जी, अभी ज़रा समझिएगा। सबसे पहले हमने ड्राफ्ट बनाई थी कोटेशन, फिर हमने वो सेंड कर दी। हमारे क्लाइंट ने अपनी साइड पे रहते हुए उसको एक्सेप्ट किया और हमारे पास ऑटोमेटिकली उसका स्टेटस जो है वो चेंज हो चुका है। ये क्लियर हो गया आपको ऑप्शन, समझ आ गई आपको? अच्छा, अभी आप यहाँ पे क्या करेंगे कि हमारे पास ये जो कोटेशन है ये एक्सेप्ट हो गई। हमारे पास ये भी ऑप्शन अवेलेबल होता है कि इस कोटेशन को इस कोटेशन को हम क्या करें, किस में कन्वर्ट कर लें भला, इनवॉइस में कर लें और यहीं पे रहते हुए कर लें। किस तरह से कर सकते हैं? सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दूसरी वाली फ़ाइल में आता हूँ और बिज़नेस वाले सेक्शन में आके यहाँ पे इनवॉइसेस पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, समझिएगा इस पॉइंट को। थोड़ा सा मैं इसको Zoom कर लूँ, ये देख लें। अभी हमारे पास यहाँ पे कोई इनवॉइस नहीं है, जो हमने अभी कोटेशन बनाई ना, कोई इनवॉइस नहीं है, क्योंकि जो हमने कोटेशन बनाई है वो अभी उसको हमने कन्वर्ट ही नहीं किया इनवॉइस में। तो पहले उसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं। कैसे करेंगे? ये मेन मेन वाली हम आते हैं विंडो पे और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। ठीक है, स्टेटस तो हमारा एक्सेप्ट हो गया। अभी हम यहाँ पे रहते हुए क्या करने वाले हैं जी, ये देखें, समझिएगा इस पॉइंट को जी। जब हमारे पास स्टेटस अपडेट हो गया एक्सेप्ट का, तो अभी हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं, पीडीएफ प्रिंट करके देख लें या यहाँ पे आप क्रिएट इनवॉइस करना चाहते हैं। यहाँ पे ये वाला ऑप्शन भी करते हैं कि या तो हम सेंड कर दें, मार्क एज इनवॉइस कर दें, अनमार्क्ड एज एक्सेप्टेड कर दें, कॉपी टू कर दें। ये कॉपी टू वाला ऑप्शन भी हम देखेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये कॉपी टू वाला एक ऑप्शन भी होता है, इसको हम इस तरह से देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि पहले मैं आपको ना ये इनवॉइस बना के दिखा दूँ। यहाँ पे आप क्रिएट इनवॉइस कर दें एंड मार्क एज इनवॉइस, ये आपने क्रिएट कर दिया। ठीक है, ये देख लें जी। ठीक है, ये एबीसी फर्नीचर, ये सारी डिटेल उस तरह से आ गई। अभी आपके पास ये इनवॉइस आ गई, सारी डिटेल उसी तरह से आ रही हैं, ये रेफरेंस आ गया उसका। यहाँ पे या तो इसको सेव कर दें या डायरेक्ट आप यहाँ से अप्रूव कर दें। तो मैं क्या करता हूँ, सेव नहीं करता, डायरेक्ट यहाँ से मैं अप्रूव कर देता हूँ। यहाँ से हमने डायरेक्टली इसको अप्रूव कर दिया। ठीक है जी, ये यहाँ पे हमारी इनवॉइस जो है वो अप्रूव हो गई। दूसरी वाली मैं फ़ाइल में आता हूँ और यहाँ पे बिज़नेस में आएँ और दोबारा से इनवॉइसेस पे क्लिक करें ताकि रिफ़्रेश जो है हमारे पास पूरी व्यू आ व्यू आ रहा हो। ये देख लें जी, इनवॉइस नंबर आ रहा है डबल ज़ीरो फाइव। थोड़ा सा मैं Zoom करूँ, Double zero five four reference आ रहा है कोटेशन फॉर सर्विसेज, ये हमारा क्लाइंट आ रहा है, किस डेट को बनी, उसकी ड्यू डेट कौन सी है। अभी यहाँ पे जो ड्यू डेट है वो कौन सी आ रही होगी, जो हमने इनवॉइस के लिए यहाँ पे उसको टाइम पीरियड या डेज अलॉट की हैं। ये ड्यू आ रहा है, अवेटिंग पेमेंट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे अभी हमने इसको सेंड नहीं किया तो हमारे पास ये सेंड का ऑप्शन नहीं आ रहा। इस, इस, इस वाले सेगमेंट को हम बड़ा डिटेल में ऑलरेडी देख चुके हैं। तो ये यहाँ तक आई होप कि आपको सब कुछ क्लियर है। दोबारा मैं क्या करता हूँ कि बिज़नेस में जाके कोटेशंस पे क्लिक करते हैं। एक चीज़ रह गई थी वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अभी हमारे पास ऑब्वियस सी बात है कि ये इनवॉइस हमारे पास ऑलरेडी इसका स्टेटस आ रहा है कि हमने कोटेशन बनाई और इसको इनवॉइस कर दिया। मैं यहाँ पे दोबारा क्लिक करता हूँ और एक ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास होता है कॉपी टू वाला, उसको देख लेते हैं। यहाँ पे जब हमारे पास ये कोटेशन वाली जो इनवॉइस हो गई है वो ओपन हो गई, ये प्रिंट पीडीएफ के साथ ये थ्री डॉट्स खड़ी हैं, यहाँ पे क्लिक करें और कॉपी टू, या तो यहाँ पे डिलीट कर दें या यहाँ पे कॉपी टू करें। जब हम कॉपी टू करेंगे ना तो हमसे ये डिफरेंट ऑप्शंस पूछ रहे हैं। Quotation quote reuse the content of for a new quote, कि क्या आप ये जो कोटेशन जो आपने बनाई थी जो इनवॉइस हो गई, क्या उसको फिर न्यू से कोटेशन के साथ कोटेशन यूज़ करना चाहते हैं, या आप क्या करना चाहते हैं invoice charge this quotation to customer ये करना चाहते हैं। ये डिफरेंट ऑप्शन हमारे पास आ रहे हैं, लेकिन इसमें से जो ऑप्शन मैं यूज़ करने वाला हूँ वो है कोट वाला। भाई जो कोटेशन हमने ऑलरेडी बना दी थी, ड्राफ्ट से निकल के हमने इनवॉइस तक पहुँच गए, अब उस इनवॉइस को हमने क्लिक किया और उसी इनवॉइस से हम कोटेशन वाले सारा डेटा को यूज़ करने वाले हैं फॉर न्यू कोटेशन। तो यहाँ पे क्रिएट ड्राफ्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अभी क्या होगा, सारा कंटेंट सेम का सेम वैसे का वैसे होगा। अभी यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन है कि आप क्या करें, यहाँ पे अगर तो अपना कोई क्लाइंट यहाँ पे आप चेंज करना चाहते हैं तो वो कर दें, ठीक है। और एज़ इट इज़ आपका यहाँ पे टाइम बच गया और आपने इसको यूज़ कर लिया, ठीक है, क्लियर हो गया। मैं क्या करता हूँ, दोबारा डैशबोर्ड पे जाता हूँ, ठीक है। वो मतलब उसको हमने आगे प्रोसीड नहीं किया। ये कोटेशन वाली साइंस आपको समझ आ गई कि ये कहाँ से स्टार्ट हुआ और कहाँ तक गया। अभी हम आ रहे हैं जी रिपोर्ट्स वाले सेगमेंट में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझिएगा। अभी तक हमने इनवॉइसेस वाले पोर्शन को बड़ा डिटेल में देख लिया और इनवॉइसेस में रहते हुए फॉर एग्जांपल हम बिज़नेस में जाऊं और यहाँ पे सेल्स ओवरव्यू में जाते हैं, ये हमारे पास कुछ सेल्स के ओवरव्यूज़ आ रहे हैं, ठीक है। इंटरनेट थोड़ा सा स्लो आ रहा है, इट्स ऑल राइट, ठीक है। ये ड्राफ्ट में हमें बता रहा है अवेटिंग अप्रूवल, और ये इस तरह से हमारे पास डिटेल्स आ रही हैं ना। ज़रा आपको आइडिया तो हो इसके बारे में।
अच्छा, अभी हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं जी, हम यहाँ पे अभी क्या करेंगे, रिपोर्ट्स में जाने के लिए हम अकाउंटिंग में जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास ये रिपोर्ट्स की कैटेगरी आ रही है। वैसे तो ये जो स्टैटिक रिपोर्ट्स आ रही हैं ना, ये हमारी जो फेवरेट रिपोर्ट्स होती हैं ना वो आ रही हैं यहाँ पे, लेकिन हम वैसे रिपोर्ट्स वाले सेगमेंट में जाएंगे वाया अकाउंटिंग, ठीक है। और यहाँ पे हमारा हम देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी रिपोर्ट्स आ रही हैं और वो हमें किस तरह से हेल्प कर सकती हैं। सबसे पहले तो फेवरेट रिपोर्ट आ रही हैं, account transactions, aged payable summary, aged receivable summary, aged कह लें या एजेड कह लें, अभी प्रोनाउंसिएशन हर किसी की अपनी है। Profit and loss, balance sheet, VAT returns वगैरह, ये रिटेन ये आ रही हैं। आगे हम किस साइड पे जाना चाहते हैं, हमने किस चीज़ को कवर किया है अभी तक, हमने इनवॉइसेस को कवर किया है, ठीक है जी। हम फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस में नीचे आते हैं, नीचे आते हैं, ये हमारे पास पेबल्स एंड रिसीवेबल्स आ रहा है। अच्छा, जो क्लाइंट्स होते हैं, जो कस्टमर्स होते हैं, वो हमारे रिसीवेबल्स होते हैं ना, डेटर्स होते हैं, रिसीवेबल्स होते हैं ना। तो यहाँ पे आप ये देख रहे हैं कि हमारे पास पेबल्स को अभी हम नहीं देखेंगे, हम देखेंगे रिसीवेबल्स को। ये दो रिपोर्ट्स हमारे लिए काम की हैं, एक है जी एजेड रिसीवेबल डिटेल्स और एजेड रिसीवेबल समरी। हम इन दोनों को देख लेते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, सबसे जो यूज़ होने वाली रिपोर्ट है वो है जी ये समरी, इसको सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अच्छा देखिएगा, जब भी आपके पास मंथ क्लोजिंग होगी, ज़रा यहाँ पे अभी प्रैक्टिकल बात होने वाली है तो इसको आपने समझना है। जब भी मंथ क्लोजिंग होगी ना, तो सबसे पहले क्या होता है कि आप जाएंगे डैशबोर्ड पे, और डैशबोर्ड में जाने के बाद सबसे पहले आप ये देखेंगे कि जो इनवॉइसेस आपकी ड्राफ्ट में खड़ी हुई हैं उनका क्या करना है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप उनको ऐसे इग्नोर नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल हमारे पास मंथ एंड लास्ट डेट आ गई, अभी हम क्लोजिंग की तरफ मूव कर रहे हैं। ये तीन चीज़ें हैं जी, अवेटिंग पेमेंट्स जिनसे हमें पेमेंट आनी है, ओवर ड्यू पेमेंट्स आनी है लेकिन you know उनकी डेट गुजर चुकी है पेमेंट की, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये ड्राफ्ट इनवॉइसेस की तरफ जाएंगे, ड्राफ्ट इनवॉइसेस पे क्लिक करते हैं और हमारे पास ये दो इनवॉइसेस ड्राफ्ट में खड़े हुए हैं। सही हो गया। अभी लेट से कि हमारे पास ये जो दोनों इनवॉइसेस हैं ना, इसकी अप्रूवल की अथॉरिटी नहीं है, पहले साइज समझ लें। हम क्या करेंगे, इन दोनों इनवॉइसेस के नंबर लिख के जो कंसर्न्ड मैनेजर होगा, असिस्टेंट मैनेजर होगा, जो भी पर्सनल होगा ना, उसको हम ईमेल कर दें कि सर ये जो दो ड्राफ्ट में खड़ी हुई हैं, अगर तो आपने इनको अप्रूव करना है तो ऑल राइट, अगर नहीं करना तो काइंडली मुझे बता दें, मैं इनको डिलीट करूं और अपनी जो क्लोजिंग है उसकी तरफ मूव करूं। तो ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि आप इनको यहाँ पे क्या करेंगे, इनको यहीं से आप अप्रूवल में डाल देंगे। फॉर एग्जांपल आपको जो मैनेजर है वो अप्रूवल में दोनों को अप्रूव कर देता है इन ड्राफ्ट वाले को, ठीक है, समझ रहे हैं पॉइंट। अभी उसने ईमेल देखी, या तो डिलीट वाला ऑप्शन हमारे पास है या अप्रूवल वाला, तो हम इनको अप्रूव कर देते हैं। You have selected two items to approve. और यहाँ पे देखते हैं कि कोई और ऑप्शन है हमारे पास, ईमेल भी कर सकते हैं, कॉपी टू भी कर सकते हैं, बट हम इनको अप्रूव कर रहे हैं डायरेक्ट, सबमिट नहीं कर रहे अप्रूवल के लिए, अप्रूव ही कर रहे हैं। तो हमने इनको, हमारे मैनेजर ने अप्रूव कर दिया, उसने बता दिया। तो अभी हम देखते हैं जैसे जब यहाँ से ये अप्रूवल में गई तो यहाँ पे अभी अवेटिंग पेमेंट्स में जाएंगे और ये देख लीजिए हमारे पास किधर गई है वेटिंग अप्रूवल में, अभी उन्नीस तो हो गई हैं। इसको दोबारा से मैं रिफ़्रेश करता हूँ ज़रा, ठीक है, ऑल में चलते हैं। अच्छा ठीक है, ऑल राइट। अच्छा क्या हुआ कि वो जोन सी डेट पहले उसके ऊपर ऑलरेडी अवेलेबल थी ना, उसी डेट में वो पहले हमारे पास सेवनटीन आ रही थी ना वेटिंग अप्रूवल में, तो अभी वो उन्नीस आ रही हैं। तो यहाँ पे आपका ये वाला पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है, ऑल राइट। ये ये यहाँ से भी आप देख सकते हैं, ये वाली हैं जी वो बैंक वेस्ट की और बंसविक पेटल्स की, ठीक है, ओके। चलें, हमने यहाँ से अभी ड्राफ्ट से निकाल के उनको अवेटिंग पेमेंट्स में डाल दिया। अभी हम आगे क्या करने वाले हैं जी, अभी हम अपनी you know reports की तरफ जा रहे हैं। अकाउंटिंग में जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास ये जो रिपोर्ट्स वाला सेगमेंट है इसके ऊपर क्लिक करेंगे, देखते हैं कि वहाँ पे क्या क्या फील्ड्स हैं, हम उनको किस तरह से ये देख सकते हैं। नीचे आते हैं, या तो या तो क्या करें कि यहाँ पे आप ये जो समरी है ना, ये तो ऑलरेडी फेवरेटिज़ में है हमारी, लेकिन हमने क्योंकि एक ज़रा डिटेल में देखना है, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एजेड रिसीवेबल डिटेल्स को हम देखते हैं कि ये जो रिपोर्ट है ये क्या रिप्रेजेंट करती है, ये इसको हम किस तरह से देख सकते हैं। सबसे पहले तो आप इस बटन को देखें, जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये थोड़ी सी डिटेल्स आ रही होंगी, लेकिन आप इसको मिनिमाइज़ करें, कोई इशू वाली बात नहीं है। ये यहाँ पे क्या क्या कर सकते हैं कि इनको हम बाद में देख लेते हैं, पहले हम मेन जो हमारा रिपोर्ट वाला सेगमेंट है उसको देखें। ये डिटेल्स हैं हमारे पास। डिटेल्स किस तरह से हैं कि सबसे पहले हमारा क्लाइंट आ रहा है, डेट आ रही है, इनवॉइस डेट हमारे पास आ रही है, उसकी ड्यू डेट आ रही है, इनवॉइस नंबर आ रहा है, इनवॉइस रेफरेंस आ रहा है और फिर यहाँ पे स्टेटस उसका आ रहा है। और ये one month, two month, three month, इनको हम देख लेते हैं। अभी इस तरह से किसी ऐसे क्लाइंट में जाते हैं जिस तरह ये सिटी लेमोजिन है, इसकी यहाँ पे हमारे पास क्या है जी, तीन इनवॉइसेस आ रही हैं, तो उसके तीनों का स्टेटस हमारे पास यहाँ पे आ रहा होगा। अभी हम आगे समझते हैं कि ये करंट क्या है, वन मंथ क्या है, ये टू मंथ क्या है। इस तरह से है कि फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारा क्लाइंट है जी, एबी एंड वेल्स, ठीक है, इस, इसको हमने इनवॉइस की और अभी इसको ओवर ड्यू होते ओवर ड्यू होते हुए एक महीना नहीं हुआ, ये अभी करंट पीरियड में फॉल कर रही है, ठीक है, करंट में, ये लेस देन वन भी नहीं, ये करंट में फॉल कर रही है। इसी तरह अगर हम नीचे आते हैं यहाँ पे ये वाली, अभी अगर हम इसको देखें फॉर एग्जांपल कि इसको एक महीना हो गया ना, तो ये करंट में फॉल कर रही है ये वाली इनवॉइस। ड्यू का क्या मतलब है, हमने यहाँ पे ये इनवॉइस डेट है हमारी ये फर्स्ट जुलाई 2023, ड्यू डेट इसकी क्या है जी, 11 जुलाई 2023, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये वाली जो इनवॉइस है ये 11 जुलाई को ड्यू थी, लेकिन ये करंट पीरियड भी ख़त्म हो गया, थर्टी डेज़ के अंडर वाला टाइम भी ख़त्म हो गया, अभी एक महीने से ज़्यादा उसको हो गया है, दो महीने से कम और एक महीने से ज़्यादा टाइम हो गया, उसने ये हमें फिफ्टी रुपीज़ पे नहीं किए। इसी तरह फोर पॉइंट नाइन नहीं पे किए। ये डिटेल्स अभी आपको समझ आ रही है। ये वाला इसलिए नेगेटिव में आ रहा है क्योंकि ये वाला आपको याद होगा डिम्पल वेयर हाउस के अगेंस्ट हमारी इनवॉइस नहीं थी और हमें उसने ज़्यादा पेमेंट कर दी तो हमने क्रेडिट नोट बना दिया, याद है, या क्लियर हो गया ना, मतलब ये हमने उसको पे करने हैं, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे ये देख लेते हैं सबसे पहले कि ये पीरियड, एजिंग पीरियड का क्या मतलब है। एजिंग पीरियड को यहाँ पे मैं इसको क्लिक करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं कहता हूँ कि पीरियड जो है हमारे पास चार ही आ रहे हों। ये देखें, पहले समझिए यहाँ पे अभी हमारे पास पीरियड कितने आ रहे हैं, one two three four, four periods आ रहे हैं। करंट है और उसके दरमियान में हमारे पास चार पीरियड्स हैं। यहाँ मैं क्या क्या कहता हूँ कि मेरे पास जो पीरियड्स हैं वो चार ही आ रहे हों, लेकिन हर महीना ना आ रहा हो, मेरे पास क्वार्टरली यहाँ पे रिज़ल्ट आ रहा हो। क्वार्टरली कितना बनता है, हर तीन महीने बाद क्वार्टर बनता है, ठीक है। और यहाँ पे include report date in current column, अगर वो भी अगर आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ और यहाँ पे इसको अपडेट कर देते हैं। देखिएगा अभी किस तरह से चेंजेस होती हैं। करंट हमारे पास ये आ रहा है, ऐसी इनवॉइसेस जो कि तीन महीने से कम टाइम है लेकिन वो ड्यू हो चुकी हैं, उनमें हम हमारे पास रिज़ल्ट आ रहे हैं। ऐसी इनवॉइसेस जिनको तीन महीने हो गए हैं और हमें पैसे नहीं मिले, उनके रिजल्ट्स आ रहे हैं छः महीने, नौ महीने, इस तरह से। ये होती है एजिंग रिपोर्ट एक्चुअली, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पे इनको तीन महीने के अंदर अंडर टाइम हो गया। अच्छा, अभी इन रिपोर्ट्स को क्यों हम बनाते हैं या क्यों ये ज़रूरी हैं? ये इसलिए हम बना रहे होते हैं ताकि हम मंथ एंड पे देखें और फॉर एग्जांपल हमें पता चला कि भाई ये वाला जो बंदा है ना कि इसने हमें जो है ना ये क्या कहते हैं कि पैसे नहीं दिए और इसको टाइम ज़्यादा हो गया, चलें जी इसको रिमाइंडर भेज देते हैं, इसको कॉल कर देते हैं। समझ आई आपको बात?
इसी तरह से फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि पीरियड जो है मेरे पास मैक्सिमम तीन आ रहे हों और जो मंथ है मेरे पास वो हर एक महीना आ रहा हो। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि यहाँ पे अभी हम रिपोर्ट डेट वाला भी कॉलम ऐड करते हैं और इसको हम अप्लाई करते हैं और यहाँ पे इसको अपडेट करेंगे। जैसे ही अपडेट करते हैं तो देखिएगा सबसे पहले ये डेट आ रही है, एक समरी आ रही है इंफॉर्मेशन की, और फिर यहाँ पे हमारे पास करंट, ये अभी मेरे पास जो पीरियड है वो कितने आ रहे हैं, एक महीने के अंदर, एक महीना, दो महीने, करंट और दो महीने से ऊपर ऊपर जो भी हैं वो ओल्ड वाले सेगमेंट में आ रही हैं। समझ आ गई, क्लियर हो गया ये पॉइंट। अभी फर्दर एक्सप्लोर एक्सप्लोर कर लेते हैं। यहाँ पे आप डेट देख सकते हैं कि भाई इस डेट से लेके इस डेट तक मुझे रिजल्ट चाहिए फॉर एग्जांपल, ठीक है। और एजिंग बाय ड्यू डेट करना चाहते हैं, इनवॉइस डेट करना चाहते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। यहाँ पे अगर आप क्या है कि ये अभी हमारे जो कॉलम हैं वो यहाँ पे छः हैं और यहाँ पे अभी हम देखते हैं फॉर एग्जांपल हमने अपने क्लाइंट से राब्ता करना है जिनके पैसे अभी तक नहीं आए, तो हम क्या कर सकते हैं कि भाई फॉर एग्जांपल हमें ईमेल भी आ जाए उसकी और साथ उसका मोबाइल नंबर भी है तो वो भी क्लाइंट का आ जाए, ठीक है, क्लियर हो गया। मोबाइल या फ़ोन जो भी है, मैंने अभी एक ही लिखा है, और प्राइमरी पर्सन का नाम भी आ जाए कि जिसको हम कॉल कर रहे हों या ईमेल कर रहे हों उसका नाम भी हम इंक्लूड कर सकें। पहले छः कॉलम थे तो अभी मैंने नौ कॉलम किए हैं, इसको भी अपडेट करते हैं। देखिएगा, ये देखें जी अभी हमारे पास कुछ ज़्यादा डिटेल्स आ रही हैं। ये मोबाइल नंबर आ रहा है, अगर यहाँ पे हमारे पास ये मोबाइल नंबर जिस तरह भी ये है, हमने क्या किया यहाँ पे मोबाइल करना चाहते हैं तो कॉल कर दी, अदरवाइज़ क्या है कि उसको हमने ये ईमेल जो है ना ईमेल कर दी। अंडरस्टैंडिंग हो गई जी आपको, ठीक है। अभी हम इस ऑप्शन को एक्सप्लोर करते हैं कि ये क्या ऑप्शन है। ग्रुप बाय कॉन्टैक्ट है तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं जी, समराइज़ बाय कर सकते हैं। तो इसके अलावा और कौन से ऑप्शन हैं हमारे पास, ये डिफरेंट ऑप्शन हैं, आप इनको देख सकते हैं। Location wise, department wise, due date, ये वाले ऑप्शंस। मैं यहाँ पे अभी समराइज़ बाय कॉन्टैक्ट करता हूँ और यहाँ पे अभी अपडेट करते हैं, देखते हैं कि किस तरह से रिजल्ट्स आएंगे हमारे पास। ये जनाब, ये देखें अभी थोड़ा सा you know हमारे पास थोड़ा डिफरेंट ओवरव्यू आ रहा है। ये वाला सेगमेंट आपका क्लियर हो गया। दोबारा से मैं क्या करता हूँ, ग्रुप बाय करते हैं और चलें जी इसको अपडेट कर देते हैं। क्लियर, ऑल राइट। अभी हम क्या करेंगे जी, दोबारा से हम रिपोर्ट्स वाले सेगमेंट में जाते हैं, अकाउंट्स में, ये रिपोर्ट्स में, ठीक है। और यहाँ पे ये वाला जो अभी हमारा पोर्शन था, डिटेल वाले देख लिए, अभी हम समरी को देखने वाले हैं। और ये समरी ही सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। ना सिर्फ मैंने आपको ये रिपोर्ट दिखानी है बल्कि मैंने आपको Excel में इसको एक्सट्रैक्ट करके भी दिखाना है, जो प्रैक्टिकली जिस तरह से काम हो रहा होता है उसको भी हमने दिखाना है आपको, ठीक है।
चलें जी, ये अभी मैंने समरी पे क्लिक किया। सबसे पहले क्या आ रहा है समरी पे, ये क्या कहते हैं कि मेरे पास उसकी you know क्या यहाँ पे कहते हैं, ये उसकी आगे डिटेल्स आ रही हैं कि, कि किस डेट को वो हम कर रहे हैं, किस डेट को एक्चुअली रिपोर्ट जनरेट कर रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास कॉन्टैक्ट नेम्स आ रहे हैं। थोड़ा सा मैं इसको Zoom करूँ, करंट वन मंथ वन मंथ, ये अभी हमारे पास एक्चुअली समरी आ रही है। ये वाली जो रिपोर्ट्स हैं ये सबसे ज़्यादा यूज़ होती हैं। मैं अभी बाकी फील्ड्स में नहीं जा रहा क्योंकि ये हम डिस्कस कर चुके हैं। मैं यहाँ पे ये कॉलम्स में सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि भाई मुझे ना आप क्या करें कि ईमेल एड्रेस भी बता दें, मुझे आप क्या करें कि प्राइमरी पर्सन भी बता दें, मुझे आप उसका फ़ोन नंबर है तो वो भी दे दें, ठीक है। और इस तरह से एक्चुअली कुछ you know मुझे रिज़ल्ट चाहिए और अभी मैं इसको अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैंने अपडेट पे क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे पास इस तरह से डिटेल आ रही हैं, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ कि ये मेरे पास समरी है, क्योंकि मैं पहले वाली रिपोर्ट में बड़ा डिटेल में बात कर चुका हूँ, तो इट्स ऑल राइट नाउ, ये आपको अभी समझ आ रही होगी। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरे पास डिफरेंट ऑप्शन है। यहाँ पे या तो मैं इसको फॉर एग्जांपल ड्राफ्ट कर दूँ, पब्लिश कर दूँ, कस्टम कर दूँ, इसको मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला। यहाँ पे हम एक्सपोर्ट करते हैं जो कि प्रैक्टिकली हमारा काम होता है। या इसको मैं Excel पीडीएफ में इसको एक्सपोर्ट कर लूँ, या Excel में कर लूँ, या गूगल शीट्स में कर लूँ। तो इसको मैं Excel में अभी एक्सपोर्ट करने वाला हूँ, ठीक है जी। ये मेरे पास Excel में एक्सपोर्ट हो गई, इसको मैं अभी ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। कि हमारा एक्चुअली ये जब हम मंथली क्लोजिंग कर रहे होते हैं तो हमारा एक्चुअली काम किस तरह से होता है, ठीक है। अभी क्या करते हैं कि हमारे पास ये इस तरह से डिटेल्स आ गई। अभी लकीली क्या है कि हमारे पास काफ़ी बेहतर प्रेजेंटेशन इसने बना के दी है, अगर मैं इसको Zoom करूं, ठीक है। अदरवाइज़ हमें क्या करना पड़ता, सबसे पहले डेटा क्लीनिंग करना पड़ती। अभी यहाँ पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले आके यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे आप डेटा टैब में आके और यहाँ पे फ़िल्टर्स ऐड कर लें, ठीक है। फ़िल्टर्स ऐड करने के बाद यहाँ पे आप फॉर एग्जांपल आप ये चाहते हैं कि जिन लोगों को एक मंथ फॉर एग्जांपल वन मंथ से ज़्यादा टाइम हो गया है और उन्होंने नहीं किया, हम यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है। और हम यहाँ पे जनाब इस तरह से है कि सिलेक्ट ऑल करते हैं, फॉर सिलेक्ट ऑल ही रहना देते हैं और इसको कहते हैं कि ये जो ब्लैंक्स हैं ना आप इसको रिमूव कर दें। ब्लैंक्स हमारे पास रिमूव हो गई, अभी ऐसे हमारे पास दो बंदे बचते हैं, तो भाई इन दोनों को आप ईमेल कर दें, फ़ोन कर दें, फॉलोअप कर दें। ये तरीक़ाकार होता है कि हम किस तरह से ये you know ये सारा रिपोर्टिंग वाला सेगमेंट लेके चलते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको बड़ा कुछ क्लियर हो गया होगा। मैं दोबारा से जाता हूँ यहाँ पे अपनी रिपोर्ट्स में, रिपोर्ट्स वाला हमारा काम कंप्लीट हो चुका। दोबारा डैशबोर्ड में आते हैं। एक बात रह गई छोटी सी, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं, वो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है।
ये हमारे पास है जी लास्ट कैटेगरी आ रही है कॉन्टैक्ट्स की। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे कॉन्टैक्ट्स पे और ऑल कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक कर लें। एक्चुअली ये होता है कि जब आप स्टेटमेंट्स जो शेयर करना चाहें, ये पहले वाली विंडो क्लोज़ कर दें। पहले आप क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल किसी भी आप फॉर एग्जांपल सिटी लेमोजीन की बात कर लेते हैं, जो हमारा क्लाइंट है ना, ये हमने इसको क्लिक किया, ठीक है। और अभी हम क्या करते हैं कि ये हमारे पास जो है ना इसकी टोटल हिस्ट्री आ रही है, स्टेटमेंट आ रही है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या ऑप्शन अवेलेबल है, या तो हम इसे फॉर एग्जांपल कोई नोट ऐड कर दें, या यू नो कोई हिस्ट्री है वो ऐड कर दें, या अगर इसको हम सेंड करना चाह रहे हैं तो वो भी हमारे पास ऑप्शंस होते हैं, ठीक है। ये देखें सेंड स्टेटमेंट, ये हमने अपना कस्टमर निकाला, उसकी सारी डिटेल्स निकाली कि किस किस तरह से हमारी उसकी इनवॉइसेस हुई हैं आपस में, और यहाँ पे सेंड स्टेटमेंट हम करके तो उसको स्टेटमेंट जो है ना वो सेंड कर सकते हैं। ईमेल डायरेक्ट कर दें, ये देख लें ओपनिंग आ रहा है, साथ इनवॉइसेस आ रही हैं, क्लोजिंग आ रहा है। ईमेल कर दें या प्रिंट पीडीएफ करके अगर आपके फिजिकली देना चाहते हैं तो वो आपकी अपनी चॉइस है। तो ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था, ये मैंने आपको बताना था। इंपॉर्टेंट ये हमारा सेगमेंट था इनवॉइसेस वाला। अभी आपके लिए क्या काम है कि अभी आप एक सीटिंग में बैठें, जितनी इनवॉइसेस हैं जो भी हमें हमने इनवॉइसेस में किया है वो सारा आप परफॉर्म करें तो इंशाअल्लाह ताला आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।